वेलकम यूल गाईज वांस अगेन आम उश्रा मायन अंदन और आज के इस वीडियो में हम रस्ट पार्ट स्टार्ट करने वाले हैं डेले सलतिनत का उससे पहले हम एक नजर देखते हैं कि इससे पहले वाले वीडियो में हमने क्या-क्या कंप्लीट किया है अगर की जा तो देले सल्तनत में हमने यहां में तो इससे श्टेप्स हो सकते हैं वो हमने यहां पे नोटअळ कर लिया है खिल जीव अंश हमने देख लिया है और डेले सल्तनत की अगर बात की जाए तो डेले सल्तनत में हमने ये सारी चीज़ें हमने इन शॉर्ट देख रखी है आगे हम वीडियोज में इसको अच्छो से देखेंगे आज मैं आपके साथ स्टार्ट करने जा रही हूँ जो टॉपिक वो है नसर अदीन तुगलक इसके बारे में हमने नहीं डिसकस करी थी आइटिंक सो मुहम्मद बिन तुगलक के बारे में हमने यहाँ पर देख रखा था सो नसर अदीन तुगलक से हम स्टार्ट करते हैं और नसर अदीन तुगलक जो है पैन पेपर लेके बाठीएगा जो भी इंपोर्टेंट पॉइंट्स आपको लगते हैं प्रीज उसको नोट डाउन कर लिजएगा आने वाले किसी भी एक्जाम के लिए सर्फ बीपीसी के ल सारे में हमें देखना है आज की वीडियो में नसर अदीन मुहम्मद तुगलक जो है ये तुगलक वंश का अंतिम शासक था और यहां से क्वेस्टन्स बनते हैं इसे के शासनकाल में तैमूर लंग ने 1398 इस्विव में भारत पर आक्रमन किया था मलिक शर्षक नामा के खिजरे ने नसर अदीन मुहम्मद के शासनकाल में ही जौनपूर को एक स्वतंतर राज्य घोशित कर दिया था यहां तक हमने पिछले वाले वीडियो में कवर कर लिया था अब हम आगे देखेंगे सईयद वंख खिजर खा के बारे में तुगलक वंख के पस्चाद दिल्ली पर सईयद वंख के शासन कि अस्थापना हुई और तैमूर लंग के सिनापती खिजर खाने इसकी अस्थापना की सेद वंश का शासन जो है ये 37 वर्षों तक रहा जिसमें मुबारक शाह, मुहम्मद शाह एवं अलाउदीन शाह आलम जैसे शासकों ने राज किया खिजर खाने रईयत ए आला की उपाधी से ही स्वयम को संतोस्त रखा ये इंपोर्टेंट है कि किस उपाधी से इसने खुद को संतोस्त रखा या फिर रईयत ए आला उपाधी किसके लिए यूज किया जाता है किसको दिया गया था याहिया बिन एहमद सरहिंदी जिनोंने तारीखे मुबारक शाही की रचना की मुबारक शाह के दरबार में संग्रक्षन पादे थे काफे important facts है ये है नेक्स्ट point हम देखते हैं अलावदीन शाह आलम के बारे में सयद वंश का अंतिम शासक सुल्तान अलावदीन शाह आलम था इसके बाद हम देखते हैं लोदी वंश में हम देखेंगे सबसे पहले बहलोल लोदी दिली पर प्रथम अफगान राजी की अस्थापना का श्रे जो है ये किसको जाता है ये जाता है बहलोल लोदी को उसने लोदी वंश की अस्थापना की किसने बहलोल लोदी ने और बहलोल लोदी ने शाह गाजी की उपाधी धारन की तिथा बहलोल सिक्कों का प्रचलन करवाया जो भी उपादी जो भी शेहन सा धारन करता है वो इंपोर्टेंट है और कौन सा सिक्का चलाया उस सिक्के पर क्या उतकेंट था ये सारी चीज़ें हमारे लिए इंपोर्टेंट हो जाती है बात करते हैं सिकंदर लोधी की लोधी वंच के शासक सुल्तान सिकंदर लोधी ने आगरा शहर का निर्मान करवाया और यहीं पर इसने अपनी राजधानी भी अस्थापित की सिकंदर लोधी ने भूमी के माप के लिए गजे सिकंदरी का प्रचलन किया और सिकंदर लोधी ने कुल रुखी नाम से फारसी भाषा में कविताओं की रचना की उसके आदेश पर आयरवेदी ग्रंथ का फारसे में फरहंगे सिकंद्री नाम से अनुवाद हुआ और सिकंदर लोदी ने महिलाओं के पीरो एवं संतों की मजार पर जाने तथा मुसल्मानों द्वारा ताजिया निकालने का पर प्रतिबंध लगा दिया था खिसने लगाया था सिकंदर लोदी ने सिकंदर लोदी के शासनकाल में गान विद्या के लिए एक प्रसिद्ध ग्रंथ लजजद ए सिकंद्री की रचना होई थी और सिकंदर लोदी के वजीर ने 15 Martinez में मोट मस्जद का निर्मान कराया सिकंदर लोधी के पस्चाथ इब्राहीम लोधी शासक बना जो कि दिल्ली सल्थनत का आखरी शासक था इब्राहीम लोधी की बात कर लेते हैं इब्राहीम लोधी के दर्बार में मजखाने अफगाना के रचनाकर अहमद यादगार को संग्रक्षन प्राप्ट था और इब्राहीम लोधी ने भवन निर्मान में दोरे गुंबदों एवं खप रहले के इस्तिमाल के शुरुआत की फरगाना के जहिरुद्दीन मुहमद बाबर ने 21 अप्रेल 1526 इसवी को पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहीम लोधी को हराकर दिल्ली पर से लोधी वन्ष का शासन जो है ये समाप्त कर दिया जहिरुद्दीन मुहमद बाबर ने 21 अप्रेल 1526 को पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहीम लोधी को हराकर दिल्ली पर लोधी वन्ष का शासन जो है ये इंड कर दिया सल्तिनत का प्रशासन कैसा था इन शॉर्ट हम वो देख लेते हैं जो भे इंपोर्टेंट पॉइंट्स चाहां से क्वेशन्स बनते हैं दिल्ली सल्तिनत धर्म तथा सेना की शक्ति पर आधारित एक धार्मिक राजदंत्र था और संपूर्ण सल्तिनत काल में इसलाम धर्म रूप में प्रतिस्ठित रहा सुल्तान शासन के समस्त विभागों का प्रमुक होता था और सुल्तान को शासन में सहायता देने के लिए मंत्री परिशद होती थी जिसमें मजलीस एक खल्वत कहा जाता था किसको मजलीस एक खल्वत कहा जाता था जो मंत्री परिशद शासन में सहायता के लिए होती थी सुल्तान को उसे मजलीस एक खलवत कहा जाता था परन्तु मजलीस एक खलवत की सलाह सुल्तान के लिए बाध्य नहीं था मतलब वो सलाह देगा लेकिन सुल्तान मानेगा या नहीं मानेगा इस टोटली अब तु सुल्तान ओके नेक्स पॉइ की तता है जो मीचे देखने वाले हैं वित मंत्राले जो है, सबसे महत्वॐपोन विभाग था है और इसका प्रधाण जो है वो कॉन होता था वो होता था owजीद अब वित मंत्राले के अंतरगत कौन-कौन से विभाग आते थे ये एक नजर देखते हैं दिवान ए विराजत जो कि राजस्वर विभाग होता था दिवान ए इर्श्राफ जो कि लेखन परिच्छा विभाग होता था दिवान ए इमारत लोक निर्मान विभाग होता था दिवान ए आमीर को ही क्रिश्य विभाग होता थ दिवाने इंशा ये जो है ये आलेक विभाग है और दिवाने खेरात ये एक दान विभाग है दिवाने वंदिगान क्या था तो ये था दास विभाग और दिवाने इस्तिफाक जो है ये था पेंशन विभाग वित्मंत्राले के अलावा वजीर, मुख्यमंत्रे, गुप्तिचर, डाक, धर्मार्थ, संस्थाओं तथा कारखानों का भी प्रमुक होता था और उपरोक्त विभागों के अलावा अलावदीन खिलजी ने अधिकर अधिशेंस का हिसाब रखने के लिए वित्मंत्राले के तह अलावदीन खिलजी ने करवाया, क्यों करवाया, तो जो अधिशेंस कर थे उसका हिसाब रखने के लिए अलावदीन खिलजी ने दिवान ए मुस्तकराज की अस्थापना की, जलालुदीन खिलजी ने दिवान ए विराजत के तहट दिवान ए वकूफ नामक एक विभाग की स्थापना की जिसका काड़े का क्या था इसका काड़े था आय व्याय के काउजातों की देखभाल करना और प्रशासन की समुचित विवस्था के लिए संपूर्ण राज्य को 20 से 25 सुबह में विभाजित कर दिया गया ओके आगे हम देखते हैं खिजली एवं तुगलक काल में बंगाल, कुजरा, चौनपोर, मालवा, खान देश तरता, डककन, आदेश, महतवपूर्ण सुबह प्रांत थे और ग्यासुत दिन तुगलक ने बिहार के उतरी हिस्से में तिरहुत नामक नए प्रांत का गठन किया प्रांतो में शासन का संचालन जो है ये नायब, वली तथा मुक्ति द्वारा होता था तो अगर पूछा जाता है कि देल्ली सल्तनत काल में प्रांतो में शासन का संचालन जो है ये किसके किसके द्वारा होता था तो ये होता था नायब, वली तथा मुक्ति द्वारा अब हम देखते हैं सलतनत के प्रमुक्षकेंद्री मन्त्री एवं अधिकारी किसको किस नाम से जाना जाता था तो नायब वजीर जो है इसको वजीर की सहायता के लिए इसको बनाया गया था मुश्रीफ ए मुमालिक जो है ये प्रांद स्था विभिन्न विभागों से प्राप्त हिसाब का लेखा जोखा रखना इसका कार्य था ये मुश्रीफ के हिसाब का जाँज करता था और मजमूवादार ये IVI को ठीक रखने वाला पदाधिकारी था खजीन खजांची होता था और आरीजे मुमालिक हमने देखा सेना मंत्री होता था नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं काजी उल्क उजाज जो है ये क्या होता था ये होता था मुख्य न्यायधीश और सद्र उस सुदूर ये किसको कहा जाता था ये विभाग क्यों था ये धर्म विभाग का अध्यक्ष था एवं राज की ये दान विभाग भी उसी के अंतरगत आता था किसके अंतरगत तो ये सद्र उस सुदूर के अंतरगत वकील ये दर्ड क्या था तो सुल्तान की व्यक्तिगत सेवाओं का प्रवंधक था और अमीरे हाजिब ये दर्बारी शिस्ताचार के नियमों को लागू करने वाला पदाधिकारी होता था सरजानदार कहते थे सुल्तान के अंग रख्षक के नायक को और अमीरे आखूर ये अश्वसाला का अध्यक्श होता था शाहनाए पील ये हस्ती शाला का अध्यक्श होता था और बरीद ये गुप्तचर होता था तो इतने सारे points आपको दिमाग में रखना है ये काफ़ी important है क्योंकि one-liner type की question में friends इस type questions कहीं भी देखने को मिल सकते हैं और कोई भी कमी इस वीडियो में नजर आती है तो please मुझे comment section में comment करके बताईए और अगर मेरी मेहनत पसंद आती है तो चैनल को like and subscribe जरूर किजेगा साथे साथ bell icon को press कर लिजेगा ताकि आने वाले किसी भी वीडियो का notification आपको time to time मिलता रहा है 18 सदी में सुल्तानों ने सल्तनत को सैनिक छेतरों में विभक्त कर दिया था जिन्हें क्या कहा जाता था इक्ता तथा इक्ता या फिर अक्ता कहा जाता था इक्ता का प्रधान एक शक्ति साली सैनिक अधिकारी होता था जिसे क्या कहते थे जिसे कहते थे मुक्ती तिरहावेश अताब्दी में प्रांतो थठा एक्तो का प्रशासन छोटी एकाईयों में विभकत नहीं था 14. शताबदी में सल्तिनत के विस्तार के कारण शिक को जिसको क्या कहते थे जिला शिक को मतलब जिला का गठन किया गया शिक का शासक जो है ये क्या कहलाता था ये अमील या नाजिम कहलाता था एक शहर या सौ गाओं के समू का शासक अमीर ए सदा कहलाता था और शासन की सबसे छोटी इकाई कौन होती थी ये होती थी ग्राम जिसका शासन मुकदम खूत एवं चौधरी के हाथों में होता था ये हम दल्ही सल्तिनत के बारे में देख रहे हैं सारे पॉइंट्स इंपोर्टन्ट है वर्लाइनर्स पॉइंट्स जो भी जहां से भी क्वैस्टन्स बनते हैं वो हम यहां पे कवर कर रहे हैं हलाकि मुरक्कोवासी इबन बदूता ने साधी सौ गाओं का समू को ही प्रशासन की सबसे छोटी इकाई मानी है तो अगर में मुकिण मुख्या को सहायता प्रधान करने ही तो प्ट्वारी एवं कारकून लेख़ग भी होते थे और नगर प्रशासन में अमीरे सदा की सहायता के लिए कौन-कौन होता था तो यह होता था मुतसरीफ-कार्कून-बालाहार-.. मुकद्दम, चौधी, पटवारी, एवं पियादा, ओके, ये सारे टर्म्स हमें नोट डाउन कर लेने हैं, फिर नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, इसलाम के नुसार शड़ा में राजकिये आए के पांच साधन होते थे, उसको क्या कहते हैं, इसे जरूर नोट डाउन कर ले जबकि खिराज जो है ये ग क्यार मुसलमानों से लिया जाता था। जकाज जो है एक प्रकार का धार्मिक कर था। जो गयर मुसलिमों से लिया जाता था। जजिया हिंदूओं से लिया जाने वाला करता दिथा खंस जो है, ये लूट के माल में राज्ये का हिस्सा होता था उपरोक्त करो के अलावा राज्ये को खानों, भूमी के गरिवे धन, निरियात आयात कर आब कारी कर, यात्रा कर, चारागाह कर, ग्रीह कर, लावारी संपत्ती एवं सिचाई कर आधी से भी आए होती थी देल्वी सल्तिनत में आगे हम देखते हैं अलाउदीन खेल जी की बाजार नियंतरन व्यवस्था जिससे काफे सारे questions पूछे जाते हैं और बहुत ही important point है ये, इसको हम अच्छे से यहां से देख के जाएंगे So, अलाउदीन खेल जी ने बाजारों का नियंतरन किया, तथा दैनिक प्रयोगों की वस्तों का मुल्ले जो है, ये निश्यत कर दिया था इसने अलाउदीन खेल जी ने उस यूग के लिए यह अध्वित ये प्रयोग था जो की अलाउदीन खेल जी के द्वारा अपनाया गया था और इसकी जानकारी हमें जियाउदीन बढ़नी की फत्वाहे जहांदारी से प्राप्त होती है तो ये जियाउदीन बढ़नी की है फत्वाहे जहांदारी अलाउदीन ने बाजारों को कितने भागों में बाटा था तो ये बाटा था तीन भागों में मंडी खाद्यानों का बाजार पहला दूसरा था सराय अदल कप्रों एवं विनेर्मित वस्तुओं का बाजार था और थर्ड था पशु एवं दास बाजार जो कि घोरों मवेशियों एवं दासों का बाजार होता था ठीके विभाग एवं पधाधिकारी जो है ये अलावदीन खेल जी ने दिवाने रियासत वानिजी मंत्री को बाजार नियंत्रन की संपुर्ण यवस्ता का दाइत्व स्वांप दिया था और इस पद पर अपने विश्वस्त अमीर याकूब को निउक्त किया था अलावदी चक मुतसिब जो है ये क्या होता था ये होता था सेंसर अधिकारी बारीत किसको कहते थे बारीत घूम घूम कर सुचनाएं एकत्र करके शहना के पास पहुचाने वाला गुप्तचर होता था और मुनहीन क्या होता कौन होता था यह एक अस्थान पर रहकर बाजार के गुप् देने वाले अधिकारी को परवाना नवीस कहते थे और वही नाजीर कौन था तो नाजीर था मापतौल करने वाला अधिकारी बाजार की विशेस्ता क्या थी विवस्ता तुमने देख लिया अलाउदीन खिल जी के बाजार की विशेस्ता क्या थी तो सुल्तार ने दलालों को बाजार से निकलवा दिया था और काला बाजारियों के साथ अत्यांत कठोर नीती अपनाई जाते थी जो भी कम तॉलते थे या अधिक मुल्य वसूलने वालों के खिलाफ कठोर डंड की विवस्ता दे तो ये थी इसकी बाजार नियंटरन प्रणाली अधिकांज इतिहासकारो का मत है कि यह विवस्ता सिर्फ दिल्ली में ही लागू था जो कि अलावदिन खिलजी के द्वारा लागू किया गया था मुसल्मानों को अपने व्यापारिक वस्तुओं पर 2.5% एवं हिंदूओं को 5% के दर से चुंगी अधा करना पड़ता था सुल्तान सल्तनत का प्रधान न्यायधिश होता था और सुल्तान के नीचे काजी उल्कुजात का पद होता था और सुल्तान के अलावा वह भी शिर्स अस्तर की मुकदमों में निर्ने लेता था कौन? काजी उल्कुजात कस्बो एवं गाओं में अस्थानिय पंचायते विवादों का निप्टारा करती थी नियाय कुरान के नियमों एवं शरा जोकी इसलामी परंपराय है उसके अनुसार होता था प्रांतों की नियाय पालिका में वजी, काजी ए सूबा, दिवाने सूबा एवं सद्रे सूबा आदी चार नियायाले होते थे तो कौन-कौन से चार नियायले होते थे ये होते थे वजी, काजी ए सूबा, दिवाने सूबा एवं सद्रे सूबा चार नियायले होते थे प्रांतों की नियाय पालिका में नियाय करने के लिए इसलामि कानून के चार्ज स्रोथ होते थे कौन कौन तो ये थे कुरान प्रशासनिक कानूनों के स्रोथ हदीश पैगंबर की उक्तिया इजमा जिसमें मुझत हिद द्वारा दी गई व्याक्या पर आधारित कानूनी स्रोथ होता था और कयास तर्ग जिसमें विशलेशन पर आ कहलाते थे मुझत हिद ओके सल्तनतकार में सेना मौलिक रूप से कितने प्रकार में विभक थी कितने प्रकार में बटी वी थी तो दो प्रकार में बटी वी थी वो कौन थे हम्श ए कल्ब और दूसरा था हम्श ए अत्रफ अब हम्श ए कल्ब कौन था वे सानिंग चो सुल्त के ही अधीन、 होते थे और उसी के द्वारा न्यूट किये जाते थे जिसको हम कहते हैं हम्श-एक कल्व और सुल्टान के सामन तो एवं प्रांध्पतियों के द्वारा न्यूट किया गया से नहां, उसको कहा जाता था हम्श-ए- अत्रफ आगे सैनिकों की भर्ती कैसे होती थी वो हम देखते हैं सैनिकों की भर्ती उनके वेतन की विवस्था उनके हुलिया का विवरन रखना उनके अस्त सस्रत था रसत आधी का प्रवंथ करना किसका काम था तो ये था दिवान ए आरेज का काम प्राडंब में सैनिको एवं सिननायको को वेतन जागीर के रुप में प्रदान किया जाता था लेकिन अलाओ दीन खिलजी ने इस प्रथा का अंति कर दिया तो हमें ये भी question पूछा जाता है कि किस ने किस शासक ने वेतन जो है ये जागीर के रुप में देना बंद कर दिया था तो ये दिया था नकद वेदन का किस ने किया था तो ये किया था अलावदीन खिलजी ने सेना का गठन दशमलाव प्रधिती के आधार पर किया गया था ठीक है ये क्वेशन पूछा जाता है हमसे और दस अश्वर रोहियों क कि एक टुकरी सर एक खैल कहलाती थी दस सरे खैल के ऊपर एक सिपास अलाकार होता था और दस सिपास अलाकारों के ऊपर एक आमीर होता था दस आमीरों के ऊपर एक मलिक और दस मलिकों के ऊपर एक खान होता था कुतुब मिनार का निर्मान किस ने करवाया निर्मान किस के स् कुटब मिनार का निर्मान करवाया गया अब कुवात इसलाम मस्जित का विस्तार अलाउदीन खेलजी द्वारा किया गया अब हम आज का लास्ट टॉपिक देखेंगे सल्तिनत काल के महत्वपूर्ण निर्मान कारे इमारत का नाम कुछ इस प्रकार है जिसने निर्मान करवा वो इधर है और संबंदित तत्य उससे रेलेटर जो हमें पढ़ना है वो इधर हमने नोट करके रखा है सो इमारत का नाम सबसे पहले देखते हैं कुबत उल इसलाम मस्जिद ये बनवाया कुत बुद्दीन एबक में यह पहले जैन मंदिर एवं बाद में विष्णु मंदिर था 1197 इसबी में यह मस्जिद बढ़ाया गया ठीक है इसको मस्जिद में कनवर्ट कर दिया गया और दिल्ली में राय पिथोरा केले के अस्थान पर इंडो इसलामिक शैली में निमित यह पहला अस्थापत्य था जो कि किस के द्वारा करवाया गया कुत्व बुद्दीन एबग के द्वारा करवाया गया और इल्तुत्मिश्व अलावदीन खिलजी ने इसका विस्तार किया जो कि बनवाया गया था स्टार्ट किया गया था कुत्व बुद्दीन एबग के बारे में सो हमने बात कर ली कुबबत उलिस्लाम मस्जिद की जो के जैन मंदिर और उसके बाद विश्ण मंदिर के बाद इसको बनाया गया 1197 में नेक्स्ट हम देखते हैं अढ़ाई दिन का जोपरा जो है ये कुटुबुद्दीन एबक के द्वारा ही बनाया गया है और 1200 इस्वी में अजमेर में निर्मित यह पहले एक मठ था मठ या विहार था ठीके इसकी दिवार पर विग्रह राज चतूर्थ द्वारा रचित संस्क नातक हरी केली के अंश जो है वो आज भी उद्रित है आज भी देखने को मिलते हैं सो अभी भी ये विवादासपद है कि अधाई दिन का जोपरा ये कहने के लिए बहुत बार इडियल साइट में भी आया है कि ये हिंदूों के अस्थान के हिसाब से इसको जाना जाना चाह गया था और हमने उपर में देखा है कि कुतुब मेनार जो है इसका निर्मान किसके स्मृति में किया गया तो ख्वाजा मुहिन उद्दीन बख्तियार काकी के स्मृति में कुतुब मेनार का निर्मान कब किया गया कुतुब उद्दीन एवग के द्वारा कुतुब मेनार का निर्मान किया गया और ये अब इसकी उचाई जो है कुटुब मिनार के बारे में हम देखते हैं 24 फिट है अब इसके बारे में हम देखेंगे कैसे इसकी उचाई बढ़ाई गई पहले कितना था 1911 में कुटुब मिनार का आरेम हुआ और 1232 इसरी में 31 द्वारा पूर्ण किया गया ये क्वेशन पूछा जाता है संभवता इससे यह नाम सूफी संथ कुटुबुद्दिन बक्तियार काकी से मिला और वेसले हमने इसको पढ़ रखा है कि इनी के स्मिर्टी में इसको बनाया गया इसके चज्जे स्टेलेक टाइट हनी कोमिंग तकनीक द्वारा मिनार से जुरे हैं इसके आधार पर एक पुरा लेख पर फजल इबन अबुल माली का नाम मिलता है और विद्यूत आगहात यह कारण इसकी एक मंजिल इसकी वज़ा से एक मंजिल जो है ये छतिग्रस्त हो गई जिसकी मरमत करवाने के साथ साथ फिरोस दुगलक ने एक अन्य पांचवी मंजिल भी जोड दे थी 206 इस्वी में सिकंदर लोदी ने इसकी मरमत करवाई और अब इसकी उचाई कितनी है 24 फिट की है प्रारंब में इसे चार मंजिला वह 125 फिट का बनाया गया था आगे हम देखते हैं इलतुत्मिश का मकबरा जो कि इलतुत्मिश के द्वारा ही बनवाया गया था तिल्ली स्थित एक कक्छी मकबरा है जो कि 1232 सिस्वी में बनवाया गया और ये लाल पत्थर से बना है इसमें हिंदू और इसलामी वास्तुकला का मिक्स्चर है मिस्टरन है यहां पे हमें यह एक और नोटिस कर देना है सुल्टान गढ़ी के बारे में जोकि इल्टुत्मिष के द्वारा बन वाया गया और 1231 सीश्री में इल्टुत्मिष द्वारा अपने जेश्च पुत्र नासिर उद्दीन का मकबड़ा बन वाया गया और भारत में निर्मित प्रथम मकबरा है ये इलतुत्मिश को मकबरा शैली का जन्मदाता कहा जाता है तो ये पॉइंट आप नो टाउन कह लिजेगा अगर पुछा जाता है कि मकबरा शैली का जन्मदाता किसको कहा जाता है तो ये इलतुत्मिश को कहा जाता है हौजे शमसी तथा शमसी इदगाह ये भी इलत्वत्मिश ने बनवाया और दोनों भवन बदायों में इस्थित है कौन सा हौजे शमसी और शमसी इदगाह ये कहां इस्थित है ये इस्थित है बदायों में अब इतना हम complete करने के बाद देखते हैं बल्बन का मकबड़ा जो कि बल्बन ने बनवाया इसमें पहले बार वास्तिविक महराब का प्रयोग किया गया इसलिए एक वाशन पूछा जाता है और यह महराब जो है यह तिकोने डौट पत्थरों और मुंदेर पत्थर पर आधार था ओके यह कुवत अल इसलाम मस्जित का दक्षिनी प्रवेश त्वार था इसमें पहले बार तिकोने डौट पत्थरों पर आधारित वज्ञानिक विधी से गुम्बत बनाया गया यही पहली बार भोड़े की नाल की आकरिती वाले महरा बनाए गया यह सारे के सारे चीज इसलामी अस्धापत्य के खजाने का सबसे सुंदर हीरा है और यहां इमारत लाल पत्थर की है इसमें कुरान की आयतों से काफी सजावट की गई है किसमें बर्वन के अलाई दर्वाजा में जो अलाउदीन खिलजी के द्वारा बनवाया गया फिर बात आती है हजार सितून की हजार अस्थंबो वाला महल है यह जो की अलाउदीन खिलजी के द्वारा बनवाया गया और दिल्ली के निकट सीरी नामक नगर के पास 1303 इस्वी में इसको निर्मित किया गया था जमात खाना मस्जिद क्या है यह अलाउदीन खिलजी के द्वारा बनवाया गया और ततक से बनी है कौन से जमात खाना मसजित CHEAAAAAAAA जो अभी हम सुनते हैं यह दिली में इस्थित है सीरी का किला अलाओतिन खेस ージh जी की कोट बन वाया गया एंस सुरक्षा के लिए इसको बनाया गया और सिरी के कीला को एश का लास्ट पॉइंट है हमारा उखा मस्जिद जो की मुबारफ शाह खिल जी के द्वारा बनाया गया था भरतपूर राजस्थान में इस्थित है तो यह थे आज के points important facts जो हमने इस वीडियो में complete किया और next वीडियो में हम complete करेंगे सल्तनत काल के प्रमुख अधिकारी के बारे में जहां से questions बहुत सारे पूछे जाते हैं ओके आई होप यह वीडियो आपको पसंद आया होगा कोई भी कमी नजर आती है तो मुझे comment section में comment करके जुरू बताइएगा next video काफी important होने करने वाला है क्योंकि इस टाइप के points आप डोंटाउन करने वाला है आप देख रहा होंगे जो कि questions पूछे ही जाते हैं सो मिलते है next video में thank you so much